जैसे कि आप सभी को पता है कि आजकल जो भी काम हो रहा है सब ऑनलाइन हो रहा है। किसी चीज़ के लिए रजिस्ट्रेशन करना हो या फिर कोई योजना का लाभ लेना हो, सब ऑनलाइन हो रहा है। और उसमें पीडीएफ का सबसे ज़्यादा ज़रूरत होता है, चाहे वो आपका डॉक्यूमेंट हो या फिर किसी भी प्रकार का फॉर्म हो, उसको अपलोड करना पड़ता है। आज हम एक ऐसा सॉफ्टवेयर के बारे में बताएंगे जो कि आप अपना पीडीएफ को एडिट करके उसमें कुछ भी ऐड कर सकते हैं और ज़रा सा भी वर्ड का फ़र्क नहीं होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस सॉफ्टवेयर का नाम है पीडीएफ एक्सचेंजर editor और ये लैपटॉप के लिए, लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल कर सकते हैं और ये बिल्कुल free है और ये विदाउट वाटरमार्क है, समझ गए हैं। इसमें हम आपको दिखाते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। जैसे हमें किसी वर्ड को जो है ना चेंज करना हो तो यहाँ पे एडिट कंटेंट पे जाने के बाद हम वर्ड को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। आप इसको चाहें तो इसको हटा सकते हैं और इसमें कुछ भी लिख सकते हैं आप, समझ गए हैं। तो इसका मेन खासियत ये है कि आपका पीडीएफ में जो भी वर्ड जो भी साइज़ में लिखा हुआ है, अगर आप एडिट करके दोबारा लिखना चाहते हैं सेम वही वर्ड और वही साइज़ में होगा। यहाँ पे हम चेंज करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं सेम साइज़ है और इसमें आपको फ़ोटो वगैरह कुछ लगाना हो तो बहुत सारा ऑप्शंस है। अगर इसके बारे में हम डिटेल में बताएंगे तो एक दो घंटे का वीडियो हो जाएगा। अगर फ़ोटो यहाँ पे जैसे फ़ोटो लगाने का ऑप्शंस है तो सिंपल तरीका है इसमें फ़ोटो लगाने के लिए। आप किसी भी फ़ोटो को इस पर लाकर छोड़ देंगे, उसके बाद यहाँ पे कैमरा का आइकन है, इस पर सिलेक्ट करके अब जितना एरिया लेना चाहते हैं फ़ोटो को उसको क्लिक करेंगे, फिर उसी से उसी पीडीएफ पे आएंगे और इसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसके बाद तो देख सकते हैं, उसके बाद आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेंगे, समझ गए। तो इसको डाउनलोड कहाँ करना है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा और डायरेक्ट आप इस साइट पे आ सकते हैं। इस साइट पे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट में PDF exchanger editor plus 2022 free है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप थोड़ा नीचे आएंगे, फुल सेटअप इसका वर्जन है और ये जो है जिप फाइल में डाउनलोड होने वाला है। इसको क्रैक करने के लिए यहाँ पे पासवर्ड दिया हुआ है, पासवर्ड वन टू थ्री है, समझ गए। इसको याद कर लेना है। उसके बाद सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं ये डाउनलोड होना चालू हो चुका है। हम पहले से डाउनलोड करके रखे हैं, हम इसको क्लोज़ करते हैं।
और ये जो मेरा फाइल है इसमें डाउनलोड है, इसको एक्सट्रैक्ट करना होगा। इस पर डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका सेटअप फाइल जो है इस पर आपको डबल क्लिक कर देना है। उसके बाद ये जो सॉफ्टवेयर है ये इंस्टॉल होना चालू हो गया है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ इंस्टॉल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद यस कर देंगे। और यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद आई एक्सेप्ट एक क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट करना है। उसके बाद ये पहले से मेरा डाउनलोड किया हुआ है, यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। हम इसको डाउनलोड नहीं करने वाले हैं तो हम इसको कैंसिल कर देते हैं।